World food day हर साल पूरे विश्व में 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य भूख से पीड़ित लोगों के लिए जागरूकता फैलाना है। पूरी दुनिया में कई संगठन इससे जुड़े कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं, जहां जागरूकता फैलाने का काम किया जाता है। इन कार्यक्रम में खाद्य सुरक्षा और पौष्टिक आहार से जुड़ी जानकारी दी जाती है। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि world food day की शुरुआत कैसे हुई, उसे क्यों मनाया जाता है और साल 2020 में world food day की theme क्या है। सबसे पहले बताते हैं कि world food day की शुरुआत कैसे हुई। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा शुरू किए गए खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना, जिसे अंग्रेजी में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन या फिर FAO कहा जाता है, उसकी तिथि के सम्मान में ये वार्षिक उत्सव मनाया जाता है। इसे संयुक्त राष्ट्र के द्वारा साल 1945 में लॉन्च किया गया था। World food day food and agriculture organisation की 75वीं एनिवर्सरी भी मना रहा है। इसके अलावा आपको ये भी जानना जरूरी है कि खाद्य और कृषि संगठन के सदस्य वाले देशों ने नवंबर 1979 को यानी 1979 को हुए 20वें सम्मेलन में world food day की स्थापना की थी। आपको बता दें कि 16 अक्टूबर 1981 से world food day मनाने की शुरुआत की गई। अब आपको बताते हैं कि world food day क्यों मनाया जाता है। world food day को मनाए जाने का कारण खाद्य सुरक्षा को सुरक्षित और उन्नत करना है, खासकर उन दिनों में जब किसी कारण संकट की स्थिति बनी हुई हो। दुनिया भर के 150 से अधिक देशों में कार्यक्रम होते हैं जहां उन लोगों में जागरूकता पैदा की जाती है जो भूख से पीड़ित होते हैं। इस दिन को मनाने का उद्देश्य ये भी है कि सभी को पता चले कि भोजन एक बुनियादी और मौलिक मानव अधिकार है। World food day 2020 theme. कोविड-19 महामारी के प्रभाव ने दुनिया भर के देशों को प्रभावित किया है। world food day ने वैश्विक एकजुटता के लिए सबसे कमजोर लोगों को ठीक करने और खाद्य प्रणालियों को उनके लिए अधिक टिकाऊ बनाने में मदद करने का आह्वान किया है। 2020 की theme grow nourish sustain together, our actions are our future. अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें jagranjosh.com।